Hello good morning friends, कैसे हो आप सभी? I hope सब बहुत ही अच्छे होंगे, सब बहुत ही बढ़िया होंगे। मैं भी एकदम बहुत अच्छी हूँ। तो आज का दिन फ्राइडे है और डेट जो है वो थर्टीन है और ये सुबह का टाइम चल रहा है।
तो।
तो यहाँ पे मम्मी बना रही है आलू, सेम, बैगन और टमाटर की सब्जी। और मतलब इसमें सारा कुछ दे चुकी है, फ्राई करके निकाल, फ्राई करके मतलब सूखी सब्जी नहीं बनेगी, गीली सब्जी बनेगी। तो उसमें मसाले वगैरह सारा डल के डाल के पानी वगैरह डाल दी डाल दी। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ फटाफट रोटियाँ, क्योंकि सुबह में थोड़ी सी हड़बड़ी हो जाती है, क्योंकि इधर से क्या हो जाता है ना, उधर थोड़ा लेट हो जा रहा है उठने में, मतलब थोड़ा लेट पेट पे जाओ तो थोड़ा सा सुबह आँख नहीं खुलती है जल्दी। तो यहाँ पे मैं फटाफट रोटियाँ सेक ले रही हूँ। और मकर संक्रांति जो है आ, मतलब कहीं फोर्टीन्थ को हो रहा है, कभी कहीं फिफ्टींथ को हो रहा है, मतलब पूरे जो है ना कंफ्यूजन में है सब लोग, लेकिन हमारे यहाँ फिफ्टींथ को मनाया जाएगा। तो और ये मैं मम्मी बोल रही थी फोर्टीन्थ को बनाने के लिए, लेकिन आज ही बन बनेगा, मतलब लड्डू वगैरह जो बनता है मुरही का और तिल का जो बनता है वो सारा कुछ, वो सब कुछ आज ही बनेगा। और यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ नहा धो के कपड़े वगैरह डालने के लिए, क्योंकि मौसम बहुत ही अच्छा हो रखा था, तो काफ़ी सारे कपड़े थे, धुल भी बहुत सारे कपड़े गए थे, कुछ मशीन के धुले थे, कुछ हाथ के धुले थे। तो यहाँ पे मैं सारे कपड़े जो है छत छत पे डाल दे रही हूँ। और आप देख सकते हैं कि कितना मतलब एक भी रस्सी खाली नहीं है, मतलब कपड़े के बिना, मतलब सारा फुल हो चुका था, सारे मतलब रस्सी में कपड़े मतलब डले हुए थे। और यहाँ पे और क्योंकि धूप जिस दिन होता है उस दिन अच्छा भी लगता है। और और या और इसके बाद जो है यहाँ पे मैं सब लोगों के लिए चाय लेके आई थी, मम्मी पापा और अब खुद के लिए। तो यहाँ पे मैं भी पी रही थी चाय। और उसके बाद जो है यहाँ पे सीधी जो है मम्मी को परेशान भी बहुत कर रही थी, क्योंकि गमले में जो भी जो भी सारे फूल वगैरह लगे थे वो तोड़ रही थी। और उसके बाद जो है इसने क्या किया, मैं ट्रे में चाय लेके आई थी, वो ये ट्रे जो है नीचे गिरा दी नीचे, तो वही पापा जो है देख रहे हैं और बचेगा थोड़ी ना, वो टूट चुका था, पूरा तरीके से टूट गया था। तो यहाँ पे उसके बाद जो है मैं नीचे आई हूँ, बाबू का कुछ कपड़ा वगैरह जो था ना वो सूख गया था, तो उसे मैं फ़ोल्ड कर ले रही हूँ। और धूप भी हो रखा था, तो यहाँ पे गेट गेट खोल दो, और हवा भी थोड़ी बहुत थी, तो गेट बार बार जो है ना पर्दे उड़ रहे थे इधर से, तो वही मैं बार बार बंद करने के लिए जा रही थी, स्टॉपर लगाने के लिए, क्योंकि बार बार जो पर्दे वो बंद हो जा रहे थे दरवाजे इस वजह से। तो यहाँ पे जो कपड़े सूख गए थे वो मैं यहाँ पे फोल्ड कर ले रही हूँ।
और यहाँ पे मम्मी जो है दूध गाढ़ा करेगी मतलब थोड़ा सा गाढ़ा करेंगे ताकि हम लोग जो है दही नहीं खाते हैं, इसलिए दूध को गाढ़ा करके उसमें चूड़ा डाल के खाते हैं। तो दही बर्थ मैं नहीं खाती और मम्मी भी नहीं खाती तो पापा और भाई खाते हैं। तो उन लोगों के लिए तो दही रहेगा, हम मेरे और मम्मी के लिए ये रहेगा। और एक साइड जो है मम्मी जो है दलिया जो है वो थोड़ा सा रोस्ट कर ले रही है, क्योंकि बनाने के टाइम ना वो सही रहता है, पहले से रोस्ट किया हुआ रहता है। तो उसके बाद जब वो रोस्ट हो गया तो यहाँ पे वाइट वाली जो तिल आती है, सफ़ेद वाली, वो उसको उसको थोड़ा सा कढ़ाई में रोस्ट कर ले रही है। तो यहाँ पे ये जो ऑलमोस्ट जो है हमारा हो चुका है, हल्का सा गाढ़ा करना होता है, तो ये ये हो चुका है, इसलिए मैं इसे बंद कर दी नोब को। उसके बाद जो है मैं इसे खाली कर लूँगी। और क्या सीधी जो है, सीधी को हम लोग सुला दिए हैं, यानी सिद्धि जो है वो सो रही है। और यहाँ पे मैं मम्मी जो है वो लगा दी है, गुड़ को पिघला ली है, थोड़ा सा पानी देखिए। उसके बाद वाइट वाली जो तिल आती है उसको रोस्ट किया था पहले, तो यहाँ पे इसका लड्डू बना लेगी। मतलब मम्मी जो है चपटा चपटा बना रही थी और मैं गोल गोल बना रही थी। काफ़ी गर्म था और फटाफट बनाना होता है इसे, तो थोड़ा सा सरसों तेल हाथ में मतलब लेप लगा के हल्का सा करो तो वो फटाफट हो जाता है। तो यहाँ पे मैं और मम्मी मिलके बना लेंगे लड्डू। और सिद्धि भी सो रही है तो जल्दी जल्दी फटाफट हो भी जा रहा है, क्योंकि वो सोई थी आ, कितने देर, आ, मतलब पंद्रह मिनट बहुत हुआ, वो ज़्यादा देर सो ही, मतलब मॉर्निंग में इधर से लेट उठती है ना तो सोती दोपहर में नहीं सो पाती है वो, मतलब दस पंद्रह मिनट बस आंखें बंद होती है, उसके बाद वो तुरंत उठ जाएगी। उसके बाद फिर मम्मी चढ़ा दी थी तो काले वाले देखो आप देख सकते हैं यहाँ सिद्धि उठ के आ चुकी है। और हम लोग गर्म गर्म करके इसे डरा रहे थे कि ये गर्म है मत छूना बेटा, तो तो दूर भाग रही थी, थोड़ा सा डर रही थी, नहीं तो ये छूने की कोशिश कर रही थी कढ़ाई को, कढ़ाई गर्म था। तो यहाँ पे ब्लैक वाली तिल जो काली वाली तिल आती है उसको भी मम्मी रोस्ट कर ली थी कढ़ाई में पहले ही। उसके बाद जो है इस उसके भी लड्डू जो है मैं और मम्मी मिलके बना लेंगे फटाफट।
और यहाँ पे तिल के बनाने के बाद जो है मुरमुरे, यानी हम लोग की तरफ उसे मुरही कहा जाता है, तो वो फरही फरही का भी लड्डू बन गया। उसके बाद जो है यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे कि ये देखो कितना अच्छा बना है। और यहाँ मतलब कुछ गोल है, कुछ चपटे हैं। और यहाँ पे देखो मुरमुरे के लड्डू तैयार हो गए और शाम हो गया था तो यहाँ पे मैं जो है नूडल्स बना रही हूँ। तो नूडल्स के लिए मैंने पानी भगोने में पानी चढ़ा दिया था और उसमें थोड़ा सा मतलब एक चम्मच भर के रिफाइंड डाल दिया था ताकि वो चिपके ना, मतलब ये नूडल्स एक दूसरे से चिपके ना, वो थोड़ा सा फ्री फ्री सा मतलब फ्रेश आता है, उससे सही रहता है। तो यहाँ पे पूरा नहीं पकाना है इसे, थोड़ा सा मतलब फिफ्टी परसेंट ये पका हुआ होना चाहिए, यानी सेवेंटी फाइव परसेंट पका होना चाहिए। और यहाँ पे उसके लिए मैंने सब्जी ले लिया है, शिमला मिर्च, बंदा गोभी, प्या प्याज और एक हरी मिर्च। और उसके बाद जो है यहाँ पे रिफाइंड डाल दिया। यहाँ पे मैं रिफाइंड में ही बना रही हूँ। तो उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक हरी मिर्च डाल दी थी और उसके बाद जो है प्याज डाल दी। उसके बाद बंद गोभी डाल दूँगी। उसके हल्का रोस्ट करना, पूरे अच्छे से पकाना नहीं है, हल्का कच्चा रहना ही चाहिए। तो उसके बाद इसके नूडल्स के साथ ना एक पैकेट मसाला भी इसके साथ दिया था, ये रुचि कंपनी का था। तो मैंने तो कभी मसाले वगैरह दे के नहीं बनाया था, लेकिन था इसमें तो मैं डाल दी। और उसके बाद जो है मैं सॉस वगैरह जो होता है यहाँ पे सोया सॉस और टमाटो केचप वो तो दोनों डाल दूँगी। और ये थोड़ा सा फिफ्टी परसेंट इसे पका लेना है। उसके बाद मैं नूडल्स ऐड कर दूँगी। और सारे नूडल्स को मैंने डाल दिया। उसके बाद आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा बना है, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। और लास्ट में मैंने गैस को बंद कर दिया। उसके बाद थोड़ा सा विनेगर जो है वो मैं डाल दूँगी और थोड़ा सा क्रश करके काली मिर्च जो आती है गोल वाली वो भी मैं थोड़ा सा डाल दूँगी। और ये देखो मेरा तैयार हो गया। तो यहाँ पे आप लोग खा लो, टेस्ट करके बताओ कि कैसी बनी है। उसके बाद जो है यहाँ पे मैं लगा रही हूँ नेल पॉलिश बहुत दिन के बाद, और मैं रूम बंद करके लगा रही थी क्योंकि सिद्धि को मम्मी बाहर में रखी थी। अगर वो रूम में रहती तो वो फिर आ, मतलब ज़िद करने लगती लगाने के लिए, क्योंकि उसको लगा तो दूंगी लेकिन वो तुरंत मुंह में भी रख लेती है उंगली को, इसी वजह से मैं अवॉइड कर दी, नहीं लगाई। तो चलिए वीडियो को यहीं पे इन कर देती हूँ। I hope हमारा ये वीडियो जो है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो फटाफट लाइक कर दीजिए और नए हैं तो subscribe कर दीजिए। तब तक के लिए टाटा बाय।